बिहार में शराब पूर्ण प्रतिबंधित है, किंतु शराब बिक्री पर अब तक पूर्ण प्रतिबंध नहीं लगाया जा सका। इस बाबत हम आपको बता दें कि मधुबनी जिला के खजौली थाना क्षेत्र अंतर्गत विभिन्न जगहों से शराब बिक्री की सूचना प्राप्त हो रही थी। ऐसे में मधुबनी के एसपी ने स्थानीय छोटा दरोगा बीके पासवान के नेतृत्व में पुलिस टीम गठन करके दरभंगा से आए श्वान डॉग दस्ता ने टीम के साथ शराब कारोबारियों को पकड़ धकड़ करने के लिए थाना क्षेत्र के कई जगहों पर छापेमारी किए, जिसमें विशेष रूप से थाना क्षेत्र के बेलाकोटी, ठेंगहा एवं कजियाही गांव में श्वान डॉग दस्ता टीम के साथ खजौली थाना टीम छापेमारी अभियान चलाए। आपको बता दें कि छापेमारी अभियान में कुल 31 लीटर अंग्रेजी शराब बरामद कर तीन लोगों को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। थानाध्यक्ष अजीत प्रसाद सिंह ने बताया कि बेला कोठी गांव निवासी विनोद शाह के भूसा घर से 375 एमएल के 12 पीस अंग्रेजी शराब, ठेंगहा गांव निवासी अमन कुमार के घर से साढ़े सात सौ एम एल के अंग्रेजी शराब एवं कजियाही गांव निवासी परीक्षण मुखिया के घर से 180 एमएल के 40 पीस बरामद की गई। तीनों शराब कारोबारियों को जेल भेज दिया गया है। इस छापेमारी अभियान में एएसआई राजीव कुमार सहित सशस्त्र पुलिस बल के कई जवान मौजूद थे। आए दिन इस प्रकार की घटनाएं घटती रहती हैं, फिर भी इन शराब कारोबारियों का मनोबल नहीं टूटता है। आप देख रहे हैं कि खजौली पुलिस दल द्वारा किस प्रकार से छापेमारी की गई है। जहां शराब कारोबारियों का मनोबल बढ़ा हुआ है, वहीं इन शराब कारोबारियों पर नकेल कसने के लिए मधुबनी की टीम द्वारा लगातार प्रयास की जा रही है, लेकिन सफलता कितनी हाथ लगती है इसका पता तब चलता है जब शराब कारोबारी पुनः इसमें जुट जाते हैं, जबकि बिहार में शराब पूर्ण रूप से प्रतिबंधित है। इन शराब कारोबारियों के ऊपर किसका हाथ है जो इस प्रकार से शराब कारोबार में दिन रात लगे रहते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत, जय मिथिला।